Hello students, this is Megha Sharma. Welcome to Omega TechEd. Previous video में हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से K-Map की हेल्प से हम SOP expressions को सिंप्लीफाई कर सकते हैं, उन्हें मिनिमाइज कर सकते हैं। और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरीके से K-Map की हेल्प से हम POS expressions को मिनिमाइज करते हैं। तो जो प्रोसेस होता है मिनिमाइजेशन का वो सेम ही होता है जो हमने SOP expressions के लिए किया था। मतलब POS expressions को जब हम मिनिमाइज करते हैं तो हम सेम स्टेप्स ही फॉलो करते हैं जो हमने SOP expression में फॉलो किए थे। बस यहाँ पे जो मेन डिफरेंस होता है वो ये होता है कि POS में हम कॉम्प्लीमेंटेड लेटर्स या हम बोल सकते हैं कि जो कॉम्प्लीमेंटेड वेरिएबल्स होते हैं उन्हें हम वन से रिप्रेजेंट करते हैं और जो अनकॉम्प्लीमेंटेड लेटर्स और वेरिएबल्स होते हैं उन्हें हम जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर हम 3 variables के लिए देखें तो 3 variables का जब हम K-Map बनाएंगे तो हम टोटल 8 सेल्स लेंगे। इस तरीके से उसमें हम नंबर लिखते हैं जैसे कि 0 1 3 2 4 5 7 6, ये डेसिमल नंबर्स हैं। अब यहाँ पे A B C तीनों की वैल्यू 0 है अगर हम फर्स्ट सेल देखें तो। तो जो मेन डिफरेंस है, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया कि जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि अगर वैल्यू 0 है तो इसका मतलब ये है कि जो वेरिएबल है वो हम अनकॉम्प्लीमेंटेड form में रिप्रेजेंट करेंगे। मतलब A B C तीनों 0 हैं तो हम लिखेंगे A plus B plus C। Similarly जो सेकेंड सेल है मतलब जो 1 है 0 0 1, उसको हम लिखेंगे A plus B plus C bar. Similarly 3 को अगर हमें रिप्रेजेंट करना है तो 0 1 1 है तो हम लिखेंगे A plus B bar plus C bar और इसी तरीके से हम बाकी वैल्यूज को भी रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है कि जो भी वेरिएबल्स कॉम्प्लीमेंटेड form में होता है इसका मतलब ये है कि वो 1 को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो भी वेरिएबल अनकॉम्प्लीमेंटेड form में होता है इसका मतलब ये है कि वो 0 को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरीके से हम 3 वेरिएबल K-Map में मैक्स टर्म्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम समझेंगे कि किस तरीके से 4 वेरिएबल K-Map होता है। तो 4 वेरिएबल K-Map भी सेम ही होगा, सिमिलर ही होगा, बस डिफरेंस यहाँ पे ये है कि 3 variables के प्लेस पे यहाँ पे 4 variables हमने लिए हैं, इसीलिए 16 सेल्स बनेंगे और इस तरीके से हम 4 variables को रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
अब हम Examples के थ्रू समझेंगे कि किस तरीके से हम POS expressions को मिनिमाइज करते हैं K-map की हेल्प से। तो जो फर्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास है वहां पे हमें एक स्टैंडर्ड POS expression दिया हुआ है और ये 3 variables का है। तो यहाँ पे हम 8 सेल्स बनाते हैं और स्टैंडर्ड form में है क्योंकि हर एक टर्म में सभी 3 variables प्रेजेंट हैं। हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर हमें ऐसा एक्सप्रेशन मिलता है जो स्टैंडर्ड form में नहीं है तो पहले हमें उसे स्टैंडर्ड form में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ये जो एक्सप्रेशन दिया है इसकी वैल्यूज लिख लेते हैं। A plus B plus C है, मतलब A B C तीनों ही जीरो रहेंगे। Similarly A plus B plus C bar means zero zero one. यहाँ पे B बार है, मतलब सिर्फ B जो है वही 1 है, बाकी A plus C uncomplemented form में है मीन्स 0। इसी तरीके से हम बाकी दो टर्म्स के लिए भी इनकी बाइनरी वैल्यूज लिख लेते हैं। अब यहाँ पे हम लिखेंगे जब तो 0 लिखेंगे क्योंकि ये POS expression है। तो जो फर्स्ट 0 हम लिखते हैं वो लिखते हैं A plus B plus C mean 0 0 0 पे। नेक्स्ट 0 जो हमें लिखना है वो लिखना है 0 0 1 पे, मीन्स यहाँ पे हम लिखेंगे। उसी तरीके से 0 1 0 पे, 0 1 1 पे एंड 1 1 0 पे। तो ये भी यहाँ पे ध्यान देना है कि जब हम मैपिंग करते हैं तो 0 लिखते हैं। उसके बाद हम हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होता है मैपिंग के बाद वो होता है ग्रुपिंग का। तो ग्रुप बनाने के लिए यहाँ पे सेम रूल ही फॉलो होगा। जो सबसे बड़ा ग्रुप है वो हम पहले बनाते हैं, तो यहाँ पे हम 4 का ग्रुप बनाते हैं और उसके बाद हम एक पेयर बनाते हैं। तो ये हमारा सेकेंड स्टेप हुआ। अब थर्ड स्टेप जो हमारा था वो ये था कि हम एक्सप्रेशन लिखते हैं, इसका मिनिमम एक्सप्रेशन हम लिखते हैं कि क्या होगा। तो जैसे कि हमने यहाँ पे फर्स्ट ग्रुप बनाया है, ये जो 4 का ग्रुप बनाया है, इसमें हम देखते हैं कि जो A की वैल्यू है वो यहाँ पे चेंज नहीं होती है, बाकी B और C चेंज हो रहा है क्योंकि ये पूरी फर्स्ट रो का ग्रुप बना हुआ है। तो पूरी जो फर्स्ट रो है वहां पे A की वैल्यू 0 है, यहाँ पे A की वैल्यू 0 है मीन्स A चेंज नहीं हो रहा है, जबकि B और C चेंज हो रहे हैं। तो इसका जो आंसर आएगा जब मिनिमम एक्सप्रेशन हम इसके लिए लिखेंगे तो हम लिखेंगे सिर्फ A। सिर्फ A हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि A की वैल्यू 0 है और यहाँ पे जो 0 है मतलब कि जो वेरिएबल हमें लिखना है वो अनकॉम्प्लीमेंटेड form में लिखना है, बाकी B और C तो चेंज हो रहे हैं तो उन्हें हम नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट जो पेयर हमने बनाया है वो पेयर हमने 2 का बनाया है, जिसमें एक जो वैल्यू है वो है 0 1 0 और दूसरी जो वैल्यू है वो है 1 1 0।
इसका मतलब ये है कि यहाँ पे C जो है वो चेंज नहीं हो रहा है क्योंकि C की वैल्यू तो यहाँ पे फिक्स है और साथ ही साथ B जो है वो भी चेंज नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो आएगा B बार प्लस C, क्योंकि B की वैल्यू वन है इसीलिए हम B को रिप्रेजेंट करते हैं B बार से। यहाँ पे answer B bar plus C इसीलिए आया है क्योंकि A तो चेंज हो रहा है, A की वैल्यू एक बार जीरो है एक बार वन है, लेकिन B और C चेंज नहीं हो रहे हैं। B की वैल्यू वन है इसीलिए हम B बार लिखते हैं और C की वैल्यू जीरो है इसीलिए हम उसे सिंपल C लिखते हैं। तो जो फाइनल आंसर हमारा आएगा, जो मिनिमम एक्सप्रेशन हमारा आएगा वो आएगा A B bar plus C. Next example में हमें नंबर्स दिए हुए हैं और ये जो पाई सिंबल है उससे हमें पता चलता है कि एक्सप्रेशन POS form में है और क्योंकि ये 4 variables के लिए है मीन्स हमें 16 सेल्स का एरे बनाना होगा। अब यहाँ पे हमें एक्सप्रेशन नहीं दिया है, डायरेक्ट नंबर्स दिए हैं, तो ये जो नंबर्स हैं इनको हम डायरेक्टली लिख लेते हैं और यहाँ पे हमें नंबर्स को मैप करेंगे। जैसे कि फर्स्ट नंबर दिया हुआ है जीरो, मीन्स हमें जीरो के प्लेस पे जीरो लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट है one, three, five, six, seven, ten, fourteen and fifteen. तो जो भी नंबर्स हमें दिए हमने वहां पे जीरो को मैप कर दिया। नेक्स्ट स्टेप होता है ग्रुपिंग का। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि एट का ग्रुप तो नहीं बन रहा है, तो फोर का हम एक ग्रुप बनाते हैं। नेक्स्ट ग्रुप अनदर हम फोर का बनाते हैं, क्वाड बन रहा है। उसके बाद हम देखते हैं कि एक पेयर बन रहा है और लास्ट में इस तरह से पेयर बन रहा है। तो इस kmap में टोटल फोर ग्रुप्स बन रहे हैं। तो ये हमारा स्टेप कंप्लीट हुआ। इसके बाद हमें मिनिमम एक्सप्रेशन लिखना है, तो हम वन बाय वन सभी ग्रुप्स के लिए मिनिमम एक्सप्रेशन लिखेंगे और जैसे कि अभी हमने शॉर्टकट देखा है उसी तरीके से हम इसमें एक्सप्रेशन लिख सकते हैं। जैसे कि जो फर्स्ट ग्रुप हमने बनाया था, फोर का जो ग्रुप हमने बनाया था, अगर हम उसमें नंबर्स देखें कि हर नंबर क्या है, तो पहला जो नंबर था वो था ट्रिपल जीरो वन, जो कि वन पे हमने जीरो लिखा था। उसके बाद था zero zero one one, next था जीरो वन जीरो वन और जीरो वन वन वन। इन फोर नंबर्स को लेके हमने एक ग्रुप बनाया था, एक क्वाड बनाया था। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि A और D चेंज नहीं हो रहा है, बाकी B और C तो चेंज हो रहे हैं क्योंकि फर्स्ट नंबर A होता है, B second number, C third number और D फोर्थ नंबर।
तो यहाँ पे जब हम इन चारों नंबर्स को लिख लेते हैं तो हम देख पा रहे हैं कि A और D चेंज नहीं हो रहा है, जबकि B और C चेंज हो रहे हैं। तो अगर हम देखें तो A जो है वो सब में जीरो है और D जो है वो सब में वन है। इसका मतलब इसका जो रिड्यूस्ड एक्सप्रेशन रहेगा वो रहेगा A plus D बार। तो फर्स्ट जो हमारा क्वाड बना है उसको हम लिख सकते हैं A plus D बार, क्योंकि A और D चेंज नहीं हो रहे हैं। अब इसी तरीके से जैसे कि हमने अभी एक क्वाड के लिए मिनिमम एक्सप्रेशन लिखा, अब इसी तरीके से हम सभी ग्रुप्स के लिए मिनिमम एक्सप्रेशन लिखेंगे। अब जो सेकेंड ग्रुप हमारा बन रहा है वहां पे मिनिमम एक्सप्रेशन बनेगा B bar plus C bar, क्योंकि अगर हम इस क्वाड को देखें तो यहाँ पे B और C की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, दोनों की ही वैल्यू वन है, जबकि A और D चेंज हो रहे हैं। और B और C इन चारों को अगर हम देखें तो वैल्यू वहां पे वन है। सिमिलरली अगर हम पेयर देखें, जो थर्ड पेयर हमने बनाया है रेड कलर से, उसमें जो वैल्यू हमें मिलेगी वो मिलेगी A plus B plus C, क्योंकि A plus B plus C change नहीं हो रहा है, A B C तीनों की ही वैल्यू जीरो है, जबकि D चेंज हो रहा है जीरो से वन। तो पेयर जो हमें मिलेगा वो थ्री वेरिएबल टर्म्स का मिलेगा A plus B plus C. Last में हमने जो पेयर बनाया है वहां पे सिर्फ B चेंज हो रहा है। अगर हम देखें तो जो B की वैल्यू है वो वन से जीरो हो रही है, जबकि बाकी की जो वैल्यूज है, A की वैल्यू है वन, C की वैल्यू है वन और D की वैल्यू है जीरो। तो इसीलिए जो पेयर मिलेगा वो मिलेगा A bar plus C bar plus D। तो इस तरीके से हम सभी ग्रुप्स के लिए एक रिड्यूस्ड एक्सप्रेशन लिखते हैं और लास्ट में हम इसे प्रोडक्ट टर्म में लिख देते हैं। तो जो हमारा मिनिमम एक्सप्रेशन होता है वो इक्विवेलेंट होता है जो हमारा गिवन एक्सप्रेशन है उसी के इक्विवेलेंट वो होता है। तो यहाँ पे जो मिनिमम पीओएस एक्सप्रेशन हमें मिला है वो है A plus D bar, B bar plus C bar, A plus B plus C, A bar plus C bar plus D. Next example में हमें एक स्टैंडर्ड पीओएस एक्सप्रेशन दिया हुआ है और K-Map की हेल्प से हमें इसे मिनिमाइज करना है। तो सबसे पहले हम बाइनरी वैल्यूज लिख लेते हैं, जैसे कि a bar plus b bar plus c plus d को हम लिखेंगे वन वन जीरो जीरो, क्योंकि जो कॉम्प्लीमेंटेड वेरिएबल है उसका मतलब वन होता है और जो अनकॉम्प्लीमेंटेड वेरिएबल्स हैं उनका मतलब जीरो होता है। तो सिमिलरली सभी टर्म्स के लिए सबसे पहले हम बाइनरी वैल्यूज लिख लेते हैं, उसके बाद जो वैल्यूज हमें मिली हैं उन्हें देख के हम जीरो को मैप करेंगे। तो सबसे पहला जो जीरो हमें मिलेगा वो मिलेगा वन वन जीरो जीरो पे, उसके बाद जीरो वन जीरो जीरो पे, नेक्स्ट जो जीरो है वो है ट्रिपल जीरो वन पे, सिमिलरली हम बाकी के जो टर्म्स हैं उसे देख के जीरो को मैप कर देते हैं। सबसे लास्ट में है जीरो जीरो वन जीरो जो कि हमने मैप कर दिया है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हम जीरो को मैप करते हैं जबकि एसओपी में हम वन को मैप कर रहे थे। अब यहाँ पे जो खाली सेल्स हमको दिख रहे हैं वो खाली सेल्स में एक्चुअल में वन होता है क्योंकि पीओएस में हम जीरो मैप कर देते हैं और जो ब्लैंक सेल होते हैं उसका मतलब ये है कि वहां पे वन है। और एसओपी में हम वन को मैप करते हैं और जो खाली सेल्स होते हैं उसका मतलब ये होता है कि वहां पे जीरो है। तो इस तरीके से अगर हम इसे समझें तो हमें अगर पीओएस एक्सप्रेशन दिया हो तो उस पीओएस एक्सप्रेशन को देख के हम एसओपी एक्सप्रेशन लिख सकते हैं और अगर हमें एसओपी एक्सप्रेशन दिया हो तो उस एसओपी एक्सप्रेशन को हम पीओएस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अब हमने जीरो तो यहाँ पे मैप कर लिया। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें ग्रुपिंग करना है। ग्रुपिंग के लिए सेम रूल है कि सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन सा बड़े से बड़ा ग्रुप बन रहा है। तो यहाँ पे एट का ग्रुप नहीं है और ना ही कोई फोर का ग्रुप बन रहा है, तो हम डायरेक्टली पेयर बनाते हैं। पहला पेयर इस तरह से बनेगा, सेकेंड पेयर हम इस तरह से बना सकते हैं और फाइनली जो लास्ट पेयर है वो इस तरह से बनेगा। अब जो पेयर्स हमने बनाए हैं हम उनके लिए मिनिमम एक्सप्रेशन लिखेंगे। तो फर्स्ट पेयर जो हमने बनाया है उसमें हम देखते हैं कि ए की वैल्यू चेंज हो रही है, ए की वैल्यू जीरो से वन हो रही है, जबकि बी सी डी की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, वो फिक्स है। बी की वैल्यू वन है, सी की वैल्यू जीरो है और डी की वैल्यू भी जीरो है पूरे पेयर में। तो यहाँ पे जो एक्सप्रेशन बनेगा वो बनेगा B bar plus C plus D, क्योंकि बी की वैल्यू वन है तो हमें लिखना पड़ेगा बी बार और सी और डी जीरो है तो हम लिखेंगे सी प्लस डी। सिमिलरली जो सेकेंड पेयर हमने बनाया है हम देखते हैं कि वहां पे हमें एक्सप्रेशन मिलता है A plus B plus C bar. ऐसे इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ए बी सी चेंज नहीं हो रहे हैं, ए और बी की वैल्यू जीरो है, सी की वैल्यू वन है और डी की वैल्यू चेंज हो रही है, डी की वैल्यू वन से जीरो हो रही है। तो यहाँ पे हमें एक्सप्रेशन मिलता है A plus B plus C bar. Similarly हम थर्ड पेयर के लिए भी एक्सप्रेशन लिख सकते हैं। यहाँ पे हमको एक्सप्रेशन मिलेगा B plus C plus D bar. तो इस तरीके से हम सारे एक्सप्रेशंस लिख लेते हैं और लास्ट में जो रिजल्टिंग मिनिमम पीओएस हमें मिलेगा वो मिलेगा B bar plus C plus D, A plus B plus C bar and B plus C plus D bar.
आज की वीडियो में हमने सीखा कि अगर हमें कोई भी POS expression दिया हो तो हम किस तरीके से उसको K-map की हेल्प से मिनिमाइज कर सकते हैं। तो अगर हम सारे स्टेप्स को सम अप करें तो सबसे पहले हम बाइनरी वैल्यू लिखते हैं, जो भी POS expression हमें दिया है हम देखते हैं कि वो स्टैंडर्ड form में है या नहीं। अगर स्टैंडर्ड form में नहीं है तो हमें स्टैंडर्ड form में कन्वर्ट करना होगा और स्टैंडर्ड form में कन्वर्ट करने के बाद हमें उसकी इक्विवेलेंट बाइनरी वैल्यू लिखनी होगी। नेक्स्ट स्टेप में हम K-map बनाते हैं। तो K-map हम बनाते हैं कि हमें फंक्शन किस तरह से दिया हुआ है। जैसे अगर हमें 3 variables का फंक्शन दिया हुआ है तो हम 8 सेल का K-map बनाएंगे और अगर 4 वेरिएबल का फंक्शन दिया हुआ है तो हम 16 सेल्स का K-map बनाएंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम 0 की एंट्री करते हैं, मतलब 0 को मैप करते हैं। तो हमारा जो फंक्शन है और जो बाइनरी वैल्यूज हमें मिली हैं उसे देख के हम 0 की एंट्री करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम ग्रुपिंग करते हैं, मतलब यहाँ पे हम सेम रूल ही फॉलो करेंगे कि जितना ही बड़े से बड़ा ग्रुप पॉसिबल है वो हम पहले बनाते हैं। तो सबसे पहले हम ऑक्टेट्स बनाते हैं, उसके बाद क्वाड्स बनाते हैं और लास्ट में हम पेयर पे जाते हैं। जब हम ग्रुपिंग कर लेते हैं तो हम देखते हैं कि कोई रिडंडेंट ग्रुप तो नहीं है, क्योंकि अगर कोई रिडंडेंट ग्रुप बन रहा होगा तो हमें उसे रिमूव करना होगा। लास्ट स्टेप में जो रिड्यूस्ड एक्सप्रेशन हम होता है वो हम लिखते हैं। रिड्यूस्ड एक्सप्रेशन लिखने के बाद एंड जो पूरा एक्सप्रेशन जो रिड्यूस हमें मिला है वो लिखने के बाद हम उसे एंड कर देते हैं। उसका मतलब ये है कि हम उसे प्रोडक्ट form में लिख देते हैं। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। Use a K-map to reduce each expression to a minimum POS form. Thank you so much for watching till here. अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी है, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को Like करें और अगर आप चैनल पे न्यू हैं, अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें।